हलो फ्रेंट्स केसे हो आप एक बार फिर से स्वागत करते हूं मेरे यूटूब चेनल कमलेश की रसोई में आज हम बनाने वाले पोकोनेट की मिठाई जो बनाने में बहुत आसान है विना गी और बिना मावे के बनती है उसलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हमने दूद डाला है दूद उबला हूँ है और उबा लेते हैं इसको अब हम इसमें चीनी डालेंगे और चीनी को अच्छी तरह से मिक्स कर ताकि अच्छी तरह से उबाला जाए इसमें थोड़ी सी लाच पाउडर डालेंगे ताकि खुशू अच्छी आये कलर डालेंगे ज्यादा नहीं डालेंगे अब हम इसमें एक ओकोर्णर डाल देते हैं जिसे हम नारियल का बुरादा भी बोलते हैं और थोड़ा सा मिल्क पाउडर डालते हैं ताकि इसका टेस्ट और भी अच्छा है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें लम्स ना बने हमारा नारियल का बुरादा भी खुल बनके यह देखो त्यार हो गया है अब इसको दूसरे बटन में निकाल लेते हैं हमने इसको बठन में निकाल ले अब हमने इसको इस परकार की मिठाई बना लेंगे मिठाई को हमने सेफ दे दिया। आप कैसी भी शेफ देश सकते हो यह बनाने में बिलकुल आसान है बहुत ही कम वक्त लगा है शिर्फ दो चीजों से बनाए है ना गी ना मावा शिर्फ दो चीजों से बनाए इस मिठाई को और खाने में बहुत ही टेश्टी है और बनाने में बहुत ही कम वक्त लगा है आप कि इस परकार से बनाई है बहुत कम वक्त लगेगा और दिकने में भी बहुत सुंदर है अगर आपको मेरी रेश्य पर पतंद आई तो इसको लाइक, स्थेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स